खेती है उसके लिए किसान भाई हमें पाँच लेबर की ज़रूरत पड़ेगी लगभग दो बार, जो कि निराई करेंगे, गुड़ाई करेंगे और सिंचाई करेंगे। उनका जो खर्च है वो लगभग पच्चीस सौ रुपये का हो जाएगा। इसमें हमें खाद और स्प्रे करना होगा, यानी खाद डालना पड़ेगा, स्प्रे करना पड़ेगा एक एकड़ में, उसकी लागत लगभग पंद्रह सौ रुपये मान लेते हैं। कटाई भी करनी है चार से पाँच बार, उसका खर्च पच्चीस सौ रुपये मान लेते हैं। और इसके अलावा किसान भाइयों बीज जो है वो काफ़ी महंगा है, इसमें उपकरण भी और लगते हैं, जुताई भी करनी है, उसका छः हज़ार रुपये मान लेते हैं। और किसान भाइयों मार्केट में इसको चार से पाँच बार ले जाना है तो उसकी भी लागत जो है उसको भी हम तीन हज़ार मान लेते हैं। यही है, आप पूरे साल भर कर सकते हैं यूँ तो, लेकिन गर्मी के लिए अगर आप इसकी बुआई करना चाह रहे हैं तो फरवरी से मार्च तक करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। हमारी दूसरी वैरायटी है किसान में वो है इस स्वेद की नौ सौ इक्यावन, जैसे धनिया बीज है, इसको आप बार बार कटाई के लिए लगा सकते हैं। यानी वैरायटी वो है नामधारी की सुरभि, बार बार कटाई के लिए ये भी उपयुक्त है। और इसकी डंठल की लंबाई होती है बीस से पच्चीस सेमी होती है। और पहली कटाई इसकी जो है किसान भाइयों वो आपको पैंतीस से सैंतीस दिन में देखने को मिलती है। लेकिन मोटा मोटा मैं कहूँ तो आप एक एकड़ में बहुत ही आसानी से दो से ढाई महीने के अंदर। नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, अगर कोई ऐसी फसल है जो कि सबसे कम समय में सबसे ज़्यादा मुनाफा दे सकती है तो वो है हरी धनिया की खेती। जी हाँ किसान भाइयों, अगर आप गर्मी के समय में एक एकड़ हरी धनिया की खेती करते हैं तो मात्र पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये की लागत में आप दो से ढाई लाख रुपए तक कमा सकते हैं। इस वीडियो में हम हरी धनिया की खेती की संपूर्ण जानकारी जानने वाले हैं, जैसे धनिया के लिए खेत की तैयारी, उन्नत किस्में और बीज उपचार, बुआई का सही समय और सही तरीका, खाद और स्प्रे का पूरा शेड्यूल, कटाई, उत्पादन और आमदनी। यानी इस वीडियो में किसान भाइयों हम सिंचाई कितनी लगने वाली, कटाई में कितना खर्चा आएगा, बीज कितने का आएगा, स्प्रे कौन सा करेंगे, पूरी जानकारी जानने वाले हैं शुरू से लेकर अंत तक। और इस वीडियो में अंतिम तक अगर आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो आप समझ जाएंगे कैसे आप एक एकड़ में पंद्रह से सोलह हज़ार रुपये लगा करके दो से ढाई लाख रुपए तक कमा सकते हैं। तो इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चैनल पे पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि खेती बाड़ी से जुड़ी हुई ऐसी ही महत्वपूर्ण वीडियो मैं आपके लिए बनाता रहता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं खेत की तैयारी की। देखिए गर्मी में धनिया की खेती हो कई तरह की मिट्टियों में की जाती है, लेकिन गर्मी में जब आप धनिया की खेती कर रहे हैं तो आप ऐसी किस्म का चुनाव करें, मिट्टी की ऐसी किस्म होनी चाहिए जहां की पानी देर तक रुके। तो आप दोमट मिट्टी ले सकते हैं, या फिर अगर आपके यहाँ बलुई मिट्टी है और आसपास सिंचाई की अच्छी व्यवस्था है तो आप उस मिट्टी में भी कर सकते हैं। ध्यान दीजिए जो मिट्टी का पीएच मान है वो आठ से दस के बीच का हो तो बहुत ही अच्छी बात है। सबसे पहले आपको एक से दो जुताई करनी, उससे गहरी, उसके बाद खरपतवार निकाल लेने हैं, सौ से डेढ़ सौ क्विंटल गोबर की खाद डाल देनी। इसके अलावा वर्मी कंपोस्ट अगर आपके पास है, चिकन मैन्योर है तो आप उसको डाल सकते हैं। फिर आप एक दो जुताई कर दीजिए। जब खेत में खरपतवार ना हो, मिट्टी भुरभुरी हो जाए, तब आपका जो खेत है वो किसान भाइयों बुआई के लिए तैयार हो गया है। और अब हम बात करते हैं उन्नत किस्मों की, कौन सी किस्मों को लगाएं कि हमें अच्छा उत्पादन देखने को मिले। देखिए जो हमारी पहली किस्म है वो है किसान भाइयों बॉम्बे सुपर की सोनल। इसकी जो बुआई है आप पूरे साल भर कर सकते हैं यूँ तो, लेकिन गर्मी के लिए अगर आप इसकी बुआई करना चाह रहे हैं तो फरवरी से मार्च तक करेंगे तो आपको ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा।
साथ ही इसकी जो पहली कटाई है 35 से 40 दिन में शुरू हो जाती है और दो से तीन बार इसकी कटाव कटाई जो है वो कर सकते हैं। और इसकी जो सबसे खास बात है वो ये है किसान भाइयों कि इसकी जो पत्तियाँ होती हैं वो गोल, चमकदार और बड़ी होती हैं। पौधे की जो ऊंचाई है वो एक से डेढ़ फीट तक की जाती है, तो आप जो है इस किस्म का चुनाव कर सकते हैं। जो हमारी दूसरी वैरायटी है किसान भाइयों वो है इस स्वेद की नौ सौ इक्यावन। जैसे धनिया बीज है इसको आप बार बार कटाई के लिए लगा सकते हैं, यानी ये बार बार कटाई के लिए उपयुक्त होती है। और यह जो धनिया है गहरे हरे रंग की होती है, पूरे साल इसको आप लगा सकते हैं। पहली कटाई बुआई के पचास दिन में शुरू होती है। यह जो किस्म अच्छा उत्पादन देने के लिए जानी जाती है। बोल्टिंग के प्रति जो है किस्म है सहनशील होती है। किसान भाई जो हमारी तीसरी वैरायटी है वो है नामधारी की सुरभि। बार बार कटाई के लिए ये भी उपयुक्त है और इसकी डंठल की लंबाई होती है बीस से पच्चीस सेमी होती है। और पहली कटाई इसकी जो है किसान भाइयों वो आपको पैंतीस से सैंतीस दिन में देखने को मिलती है। तो हमने किसान भाइयों उन्नत किस्में जान ली। अब बात करते हैं कि एक एकड़ में कितना बीज लगेगा और बीज को उपचारित कैसे करेंगे। देखिए, अगर आप हाइब्रिड धनिया की खेती गर्मी के मौसम में कर रहे हैं तो आपको एक एकड़ में बारह से पंद्रह किलो का बीज लेना चाहिए किसान भाइयों। और सबसे पहले जो बीज है किसान भाइयों उसको आपको फंगीसाइड से उपचारित कर लेना चाहिए। आप कार्बेंडाजिम ले सकते हैं। अगर आपका बीज जो हाइब्रिड है तो आप केवल तीन से चार ग्राम प्रति किलो से उपचारित कर लीजिए। लेकिन अगर आपका बीज जो है वो घर का है या पुराना है तब किसान भाई आप ज़्यादा बीज भी लीजिए। तो अब किसान भाइयों हम बात करते हैं कि बीज को हमने उपचारित कर दिया, अब जो है किसान भाइयों हमें क्या करना है। देखिए, सबसे पहले बीज को उपचारित करने के बाद किसान भाइयों हमें इसमें क्या करना है, हमें उसको हाथ से हल्के हल्के रगड़ देना है। जब उसको हाथ से हल्के हल्के रगड़ेंगे तो उसकी जो ऊपरी कवर है, जिसको ऊपरी खोल बोलते हैं, वो खुल जाएगी। और उसके बाद किसान भैया जो है हमें उसको पानी में भिगो देना है। जब किसान भैया जो है उसको हम पानी में भिगो देंगे ना, तब देखेंगे कि जमाव प्रतिशत जो है उसका वो बढ़ जाएगा। आमतौर पर जो धनिया का जमाव होता है किसान भाइयों वो 10 से 12 दिन के अंदर जो है वो हो जाता है। तो धनिया का जमा प्रतिशत बढ़ जाएगा किसान भाई, उसके लिए फंगी साइड से उपचारित करने के बाद हल्के हल्के हाथ से आप रगड़ देंगे, उसके बाद बुआई करेंगे जो है तो आपको अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अब हम बात करते हैं बीज उपचार के बाद बुआई का सही समय और सही तरीका क्या होने वाला है। देखिए, गर्मी में आप उस समय कीजिए कि जब आपको देखिए कि जो मौसम है वो गर्म अब हो रहा है, अभी बो सकते हैं, जमाव भी अच्छा हो जाएगा। और बाद में जैसे अभी मैं बात करूँ ना, मार्च का महीना चल रहा है, अगर आप मार्च के महीने में जो है इसकी बुआई कर देंगे ना, तब आप अप्रैल के अंतिम में और मई के जो है किसान भाइयों बीच में आप इसकी जो है आसानी से सेल कर पाएंगे। और उस समय जो है मार्केट में रेट भी अच्छा होगा और आपको जो है ज़्यादा उत्पादन भी देखने को मिलेगा। तो पौधे से पौधे की दूरी आप पंद्रह सेंटीमीटर रखते हुए तीस सेंटीमीटर लाइन से लाइन की दूरी रखते हुए आप बुआई कर सकते हैं। और अगर आप लाइन से बुआई नहीं कर रहे हैं, छिड़काव विधि से कर रहे हैं, तो आप छिड़काव विधि से भी जो है किसान भाइयों वो बुआई कर सकते हैं। अब बात आती है खाद और स्प्रे का शेड्यूल क्या होगा। देखिए, खाद की अगर मैं बात करूं तो आपको लगभग लेना है चालीस से पैंतालीस किलो डीएपी, पंद्रह से बीस किलो यूरिया और उसके साथ में किसान भाई आपको बीस से पच्चीस किलो पोटाश लेना है। तीनों को मिला करके आपको आखिरी जुताई के समय डाल देना है।
यानी बुआई के समय। और किसान भाई बुआई के 10 से 15 दिन बाद आपको एन पी के उन्नीस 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 लेना है। इसको किसान भाइयों आपको 20 दिन के अंदर आप स्प्रे कर सकते हैं, 10 से 15 दिन पे करेंगे ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देखने को मिलेगा। आपको लेना है किसान भाइयों 50 ग्राम एन पी के उन्नीस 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 लेना है, 15 लीटर पानी मिला करके, क्योंकि 12 दिन पर जमा होता है, 15-16 दिन की अवस्था पर स्प्रे करेंगे तो पौधा जो है वो आपका तेजी से जो है विकास करना शुरू कर देगा। उसके बाद किसान भाइयों आप अनुकूल पैदावार के लिए जो है लगभग 25 से 30 दिन की अवस्था पे आप 50 एम एल ले सकते हैं बारिश सोनालाइड, इसको डेढ़ फिल्टर पानी मिलाकर के स्प्रे कर सकते हैं। और किसान भाइयों आप जो है बुआई के 20 दिन के बाद आप जो है 45 ग्राम मोनोअमोनियम फॉस्फेट ले सकते हैं बारह इकसठ जीरो, और इसको मिलाकर के आप स्प्रे करेंगे जो पौधा है वो अच्छे से विकास करेगा। इसके अलावा आपको समय समय फफूंद नाशक का स्प्रे करना है, क्योंकि गर्मी का मौसम है तो जो खरपतवार है किसान भैया उसमें कीट आकर छुप जाते हैं और नुकसान करते हैं, तो खरपतवार में कीट ना छुपे इसके लिए कीट और फफूंद का जो है आप स्प्रे समय समय पर करते रहिए। और अब बात आती है कि कटाई और उत्पादन कितना होगा, आमदनी कितनी होगी। अलग अलग किसान भाइयों किस्मों के अनुसार आपका जो उत्पादन है वो 35 से लेकर के 50 दिन के अंदर शुरू हो जाएगा। आप जो सी किस्म लगाते हैं उस हिसाब से 35 से 50 दिन में जो आपका उत्पादन है वो शुरू हो जाएगा। अगर आप एक मल्टीकट वैरायटी का चुनाव करते हैं किसान भाइयों, वो किस्म जो कि बार बार उत्पादन दे, तब उससे आप 4 से 5 कटाई ले सकते हैं। और अगर मैं बात करूँ कितना उत्पादन हुआ किसान भाइयों, तो एक एकड़ में लगभग आपको 20 से 22 कुंटल हरी धनिया का उत्पादन देखने को मिलेगा। अब कितनी कमाई होगी उसको समझने से पहले हमें ये समझना होगा किसान भाइयों कि कितनी लागत आने वाली है। पहले हम लागत को जोड़ेंगे, उसके बाद उसमें कितना खर्चा किया उसको काट करके फिर हम देखेंगे कि इसमें शुद्ध मुनाफा कितना हो रहा है। किसान भाइयों इसकी खेती के लिए जो धनिया की खेती है उसके लिए किसान भाइयों हमें 5 लेबर की ज़रूरत पड़ेगी लगभग 2 बार, जो कि निराई करेंगे, गुड़ाई करेंगे और सिंचाई करेंगे। उनका जो खर्च है वो लगभग 2500 रुपये का हो जाएगा। इसमें हमें खाद और स्प्रे करना होगा, यानी खाद डालना पड़ेगा, स्प्रे करना पड़ेगा एक एकड़ में, उसकी लागत लगभग 1500 रुपये मान लेते हैं। कटाई भी करनी है 4 से 5 बार, उसका खर्च 2500 रुपये मान लेते हैं। और इसके अलावा किसान भाइयों बीज जो है वो काफ़ी महंगा है, इसमें उपकरण भी और लगते हैं, जुताई भी करनी है, उसका 6000 रुपये मान लेते हैं। और किसान भाइयों मार्केट में इसको 4 से 5 बार ले जाना है तो उसकी भी लागत जो है उसको भी हम 3000 मान लेते हैं। अगर हम इन सारे खर्चों को जोड़ देते हैं तो हमारी जो लागत है वो लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये जो है एक एकड़ में आती है। यानी एक एकड़ हरी धनिया को तैयार करने में लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की हमें लागत आई है। ये जो लागत है अलग अलग जगह पे अलग अलग हो सकती है। ये जो लागत मैंने जोड़ी है ये मैंने खुले खेत की जोड़ी है। अगर आप शेड लगाते हैं या फिर अलग तरीके से व्यवस्था करते हैं तो वो उसकी लागत जो है वो अलग हो सकती है। किसी भी राज्य में, अलग राज्य में, अलग जगह पे जो लागत है वो अलग अलग हो सकती है। तो किसान भाइयों हमने देखा कि लगभग पंद्रह हज़ार पाँच सौ रुपये की लागत यहाँ पे आ गई है और एक एकड़ में आपको 20 से 22 कुंटल जो हरी धनिया है इसका उत्पादन देखने को मिलेगा। अगर मैं बात करूँ रेट की तो मार्च से लेकर के मई के महीने में जो रेट होगा वो लगभग 100 से 140 रुपये किलो का होगा। मान लीजिए हम केवल 100 रुपये ही मान लेते हैं, 100 रुपये प्रति किलो बिकती है और किसान भाइयों 20 कुंटल का यहाँ पे हमें उत्पादन हो रहा है। तो किसान भाइयों अगर हम 100 को गुणा करते हैं वह जो है 20 क्विंटल से, तब हम देखते हैं किसान भाइयों कि हमें जो है यहाँ पे एक लाख चौरासी हज़ार रुपये जो मुनाफा है वो शुद्ध देखने को मिलेगा। और टोटल का हम जोड़ें ग्रॉस का तो वो लगभग दो लाख रुपए की हमारी जो धनिया होगी एक एकड़ में होगी और उसमें पंद्रह हज़ार पाँच सौ काट देते हैं, फिर भी एक लाख चौरासी हज़ार पाँच सौ रुपये का जो है वो हमें एक एकड़ में शुद्ध मुनाफा देखने को मिलेगा। यानी अगर आप एक एकड़ हरी धनिया की खेती करते हैं सही विधि से, तब अलग अलग जगह पे अलग लागत हो सकती है, क्योंकि उत्पादन भी अलग हो सकता है और मार्केट में रेट भी अलग हो सकता है। लेकिन मोटा मोटा मैं कहूँ तो आप एक एकड़ में बहुत ही आसानी से दो से ढाई महीने के अंदर डेढ़ से दो लाख रुपए तक कमा सकते हैं। किसान भाइयों ये थी हरी धनिया की खेती की जानकारी। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। आगे कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं वो भी लिख सकते हैं। चैनल पे पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो को नए topic के साथ। वीडियो देखने के लिए किसान भाइयों आपका बहुत बहुत धन्यवाद।